ओम शांति। आज आपका इक्यानवे दिन का वरदान और इस ईश्वरीय वरदान में आज हम पता करेंगे कि हमें निश्चय बुद्धि होने का एकमात्र तरीका क्या है। और परमात्मा ने तो हमें वो संपूर्ण ज्ञान दिया है ताकि हमें पता चले कि भविष्य में जो होने वाली चीज़ें हैं उसके लिए क्या हम तैयार हैं और जो भूतकाल में जो हुई चीज़ें उसमें से हम क्या सीख करके आगे अपने आप को परिवर्तन करें। तो आज के वरदान में परमात्मा पिता हमें सिखाते हैं कि एक तो हमें अपने ऊपर, परमात्मा के ऊपर और इस ड्रामा की जो हर सीन है उसके ऊपर निश्चय बुद्धि होकर के आगे कैसे चलना है। तो आइए देखें आज का वरदान गहराई में क्या कहता है। तो बाबा कहते हैं, अपनी विजय व सफलता को निश्चित समझकर कि विजय जो है और जो सफलता जो हमें मिलने वाली है अपने जीवन में, उसको निश्चित समझकर सदा निश्चिंत रहने वाले, जिसको कोई चिंता नहीं है, उसको पता है विजय हुई पड़ी है, बस परमात्मा के मार्ग पर चलना है, उनकी श्रीमत के अनुसार आगे बढ़ना है, तो निश्चिंत रहने वाले निश्चय बुद्धि भवा। बुद्धि कैसे होनी चाहिए? निश्चय बुद्धि। हुआ पड़ा है, होगा नहीं होगा, कैसे होगा, मैं कर पाऊंगा कर पाऊंगी, ये क्वेश्चन उनके मन में आते ही नहीं है। तो गहराई से देखें आगे। बाबा कहते हैं जो बच्चे सदा बाप में, स्वयं के पार्ट में और ड्रामा की हर सेकंड की एक्ट में सौ प्रतिशत निश्चय बुद्धि हैं। किस किस में? बाप में। परमपिता परमात्मा जब इस धरती पर आते हैं तो सारी दुनिया एक तरफ और परमात्मा एक तरफ। दुनिया चल रही है साइंस के अंदर, साइंस के अंदर विलीन है, समझती है कि साइंस के द्वारा ही सुख शांति मिलेगी। परमात्मा कहते हैं साइंस तो आगे प्रोग्रेस कर रही है, वो तो सतयुग में, कलयुग खत्म होगा, विनाश होगा तो सतयुग में काम आएगी, जहां पर आपकी सबसे हाईएस्ट टेक्नोलॉजी प्योरीफाई होकर के आगे जाएगी। लेकिन उस टेक्नोलॉजी और उस सुख सुविधा में रहने वाले दिव्य गुणधारी पवित्र आत्माएं ही वहां जा पाएंगी। बाकी जिनके अंदर क्रोध, अहंकार, ईर्ष्या, द्वेष, घृणा, नफरत, भ्रष्टाचार है, वो आत्माएं कलयुग में अपने पापों का पश्चाताप कर करके परम धाम लौट जाएंगी। तो सतयुग में भारतवासी जो होंगे, मतलब कि पवित्र दुनिया जो होगी, वो इस गार्डन ऑफ ईडन या गार्डन ऑफ अल्लाह कहें या बहिश्त कहें, वो भारत में ही होगा, जहां कर की आप आत्माएं जो पवित्र बन पाएंगी परमात्मा को पहचान करके। लेकिन परमात्मा से पहचानने से पहले बच्चे को अपने को आपको तो पहचानना पड़ेगा ना कि मैं कौन और मेरा कौन। ये जान कर करके ही आप अगले जन्म में सतयुग में परम धाम जा करके लौट करके आप वहाँ पर निश्चय बुद्धि बन करके जा पाएँगे। अगर अभी ही संशय है, अगर अभी ही डर है तो वहाँ जाना भी मुश्किल है। तो जहाँ जहाँ सत्य है और सत्य परमपिता परमात्मा है, तभी कहते हैं ना सत्यम शिवम सुंदरम। तो परमात्मा शिव ही सत्य है, गॉड इज़ ट्रुथ. तो उनके जो महावाक्य, महावचन हम जो सुनते हैं ब्रह्म कुमारी में, उस अनुसार अगर हम उस श्रीमत पर चलें तो हमारा बेड़ा पार। तो देखे गहराई में, तो जो बच्चे सदा बाप में, स्वयं के पार्ट में, अपना पार्ट जो मिला हुआ है, है ना, किसी से घृणा नहीं, किसी से नफरत नहीं, किसी से ईर्ष्या नहीं, जो मेरा पार्ट है, क्योंकि ईर्ष्या करने वाली आत्मा कभी विजयी हो नहीं सकती और वो सत्युग में भी जा नहीं सकती। स्वयं के पार्ट में और ड्रामा की हर सेकंड की एक्ट में, ड्रामा मतलब कि मैं इस रंगमंच पर अकेली आत्मा तो नहीं हूँ, सारी दुनिया की आत्माएँ, करोड़ों अरबों आत्माएँ इस धरती पर हर कर्म के द्वारा इस धरती पर होने वाले हर एक्ट को आगे लेके जा रही है। चाहे वो अगर हम देखें पास्ट में, भूतकाल में जो भी हुआ इस दुनिया में, भारत में जो भी लड़ाइयाँ हुई, देश विदेश में जो भी झगड़े हुए, या जो भी अच्छा हुआ, आविष्कार हुए, जो भी अच्छी प्रोग्रेस हुई, तो परमात्मा कहते हैं वो सारी ड्रामा की सीन को आप न्यूट्रल होकर के देखना, साक्षी होकर के देखना, ना बहुत खुश ना बहुत दुखी, तो न्यूट्रल होकर के देखना, अंदर ही अंदर आप संतुष्ट हो, वो अवस्था में आकर के देखना सबसे ऊँची अवस्था है। तो हर सेकंड की एक्ट में सौ प्रतिशत निश्चय बुद्धि है, उनकी विजय व सफलता निश्चित है, है ना। ना वो किसी सिचुएशन से डरेंगे, ना अपने पार्ट को क्वेश्चन करेंगे, भाई मेरे साथ ही क्यों, उसके साथ ऐसे क्यों नहीं, मेरा पार्ट ऐसा होता तो कितना अच्छा रहता, मैं उस जैसा बनता, उस जैसी बनती तो कितना अच्छा रहता। ये क्वेश्चन आ ही नहीं सकते हैं। तो बाबा कहते हैं निश्चय विजय होने, निश्चित विजय होने के कारण वे सदा निश्चिंत रहते हैं। अगर हम परमपिता परमात्मा की श्रीमत अनुसार आगे बढ़ते जाएँ, सुबह से लेकर के रात सोने तक जो परमात्मा के हमें गाइडेंस या डायरेक्शन या इसको आप कहें श्रीमत मिली हुई है, जिसमें कि क्या सोचना, क्या बोलना, क्या खाना, क्या उठना, कब उठना, कैसे सोना, कैसे बैठना, क्या कर्म करने, क्या नहीं करने, और दिन भर सेवा कैसे करनी, सूक्ष्म सेवा भी, स्थूल सेवा भी, धन से सेवा भी, मन से सेवा भी, ये सारी चीज़ों का जब हमें ज्ञान हो जाता है तो हमें पता चलता है कि हमें किस अनुसार अपने कर्म को शुद्ध बनाते बनाते अपने पूर्व जन्म के पापों को मिटाते मिटाते आगे कैसे बढ़ना है। तो निश्चित विजय होने के कारण वे निश्चिंत रहते हैं। दुनिया को टेंशन है कि जो वो कर रहे हैं वो ठीक है कि नहीं है, जो बोला जा रहा है वो ठीक है कि नहीं है, गवर्नमेंट जो कर रही है वो ठीक है कि नहीं है, ड्रामा में जो हो रहा है वो कैसा हो रहा है, कहाँ जा रही है दुनिया, कहाँ बढ़ रही है। लेकिन ब्रह्मा कुमारीज में हम सब बच्चों को, ब्राह्मण बच्चों को भविष्य के बारे में पता है क्या होने वाला है, क्या हो रहा है और क्यों हो रहा है, तो हम निश्चिंत हैं।
उनके चेहरे से चिंता की कोई भी रेखा दिखाई नहीं देगी। क्यों, क्या, कैसे, क्वेश्चन आ ही नहीं सकता। वो तो जब क्वेश्चन पेपर आता है तो कईयों को पता ही नहीं होता ये क्वेश्चन पेपर आने वाला था। लेकिन परमात्मा तो हमें बता दिया है, महाविश्व युद्ध तीन जो हुआ है, होने वाला है, वो भी आएगा। हमें ये भी पता है कि बीमारियाँ और भी आगे बढ़ सकती हैं भविष्य में। डरने की बात नहीं है, संभलने की बात है। और हमें ये भी पता है कि आपस में जो सिविल वॉर भी होगी, वो भी क्यों होगी, कैसे होगी, कब होगी, उसके लिए अभी बीच जल रहा है आपस में। देखो झगड़े भी हो रहे हैं धर्म के बीच में। तो ये सब कुछ होना ही है, क्योंकि अधर्म फैला हुआ है, नहीं तो धर्मों के बीच में क्यों झगड़े हुए हैं? आपस में ही क्रिश्चियन लड़ते हैं, आपस में ही बुद्धिस्ट आपस में लड़ते हैं तो ये सारी चीजें क्यों हो रही है? क्योंकि आत्माओं के अंदर पवित्रता नहीं है। इसी कारण परमपिता परमात्मा को इस अंतिम काल में आकर के, इस संगम युग पे आकर के हमें शुद्ध ज्ञान देना पड़ता है और समझाना पड़ता है कि सत्य क्या है। तो हम निश्चिंत हो जाते हैं उस सत्य को सुन करके। उनके चेहरे से चिंता की कोई भी रेखा दिखाई नहीं देगी। उन्हें सदा निश्चय रहता है कि यह कार्य व ये संकल्प सिद्ध हुआ ही पड़ा है। अगर परमात्मा के अनुसार सोची हुई कोई चीज हो, उनके डायरेक्शन, उनकी गाइडेंस के अनुसार, तो उसमें निश्चिंत रहते हैं, क्योंकि उसमें विजय हुई पड़ी है। सत्य की विजय होती ही है, लेकिन उसके लिए खुद को भी तो उस मार्ग पर चलना जरूरी है। ये नहीं कि मैंने ये सोचा ये होना ही चाहिए, भगवान ये करके ही दो, लेकिन अगर पता है कि उस कार्य में सिर्फ मेरा ही मतलब है और किसी का उसमें सुख नहीं है, किसी का शांति नहीं है, किसी को दुख मिलने वाला उस कारण से वो कार्य सिद्ध नहीं होगा। अगर हो भी गया तो आपके वो विकर्म में आ जाएगा, बुरे खाते में आ जाएगा। तो उन्हें कभी किसी बात में क्वेश्चन नहीं उठ सकता, क्योंकि हम किसकी गाइडेंस में चल रहे हैं, किसकी डायरेक्शन में चल रहे हैं? स्वयं निराकार परमपिता परमात्मा सत्य, जो कि सत्यचित आनंद स्वरूप है, सबके दाता है, सुख के शांति के दाता, उनके अनुसार चल रहे हैं। तो इसको वरदान को और गहराई से समझें, इस पर गहन अध्ययन करें, इसको सोचें। यही आपके लिए आज का वरदान। शुभ दिन हो आपका, तंदुरुस्त रहें शरीर से आप। ओम शांति।